How are you all welcome back to my channel तो आज गाइस हम लोग बातें करने वाले हैं chicco baby moment soap का। तो विंटर्स आ चुकी हैं, हम लोग जो अपने बेबीज़ को नहलाने के लिए सोप चूज़ करते हैं, वो बड़ा केयरफुली हमें यहाँ पर चूज़ करना होता है कि ऐसा कौन सा सोप हम लोग यूज़ करें जिससे कि हमारी बेबीज़ की जो स्किन है वो बिल्कुल भी ड्राई ना हो, बिल्कुल भी हार्श ना हो, अच्छे से मॉइस्चराइज भी रहे और साथ ही साथ हम अपने बेबीज़ को अच्छे से क्लीन भी कर सकें। तो ये जो सोप है गाइज़ ये मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। That's why कि आज मैं इसका रिव्यू आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। ये मेरा सेकंड सोप है जो कि मैंने मंगाया है। तो ये जो सोप है गाइज़ ये मैंने नायका से परचेज़ किया है। आप भी वहाँ से परचेज़ कर सकते हैं। वहाँ पर बेबी केयर प्रोडक्ट्स की बहुत अच्छी खासी रेंज आपको मिल जाती है और जेन्युइन प्रोडक्ट्स मिलते हैं वहाँ से गाइज़ तो ये जो मेरा पैक है गाइज़ ये सेवेंटी फाइव ग्राम्स का पैक है, जिसका कि प्राइस है सिक्सटी रुपीज़ तो ये सेवेंटी फाइव ग्राम्स की बार है, आप देख सकते हैं। टोटली वाइट कलर की बार है, किसी भी ऐसा मतलब कलर वगैरह का यूज़ इसमें नहीं हुआ है। तो बेबी केयर प्रोडक्ट्स जो हैं वो हमेशा इस तरीके के चूज़ कीजिए जिसमें कि आपको हंड्रेड परसेंट श्योर हो कि हाँ इसमें कोई भी ऐसा इंग्रेडिएंट नहीं है जो कि हमारे बेबीज़ की स्किन के लिए हार्मफुल हो। तो ये आप देख सकते हैं ज़ीरो परसेंट है ये सारे पैराबेंस, ट्रोपोलोन, साथ ही साथ जो भी इंग्रेडिएंट आपको इसमें मिलेगा वो सब नेचुरल हैं। जैसे कि इसमें यूज़ हुआ है आलमंड का, साथ ही साथ olive ऑयल का। तो सबसे पहले तो मैं ये इसकी बार ही आप लोगों को दिखा देती हूँ गाइस। बहुत ही क्यूट सी ये बार है। अगर आपके घर में किड्स हैं तो डेफिनेटली वो इसको बहुत प्यार से इसके साथ नहाएंगे। बहुत अच्छा लगता है बच्चों को इस तरीके के सोप्स को यूज़ करना। साथ ही इसमें है गाइज आलमंड ऑयल, जो कि जिसमें होते हैं एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़, जो कि आपके बेबीज़ की स्किन को सूद करता है, उसको सॉफ्ट बनाता है, स्मूथ बनाता है आफ्टर बाथ। क्योंकि साबुन से कई बार आपने देखा है बच्चों को जैसे ही हम नहलाते हैं, हम खुद भी बड़े लोग भी अगर सोप से नहाते हैं तो उसके बाद डेफिनेटली स्किन जो है वो एकदम से हमारी ड्राई हो जाती है और मतलब बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है जल्दी से कोई अच्छा सा मॉइस्चराइज़र हम लोग अप्लाई करें। तो छोटे बच्चों की स्किन जो है गाइज वो तो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होती है, तो सोप को अप्लाई करने के बाद में अच्छे मॉइस्चराइजेशन की ज़रूरत होती है। बट इस सोप में क्योंकि आलमंड ऑयल है तो ये आपकी बेबीज़ की स्किन को सॉफ्ट बनाता है, स्मूथ बनाता है। इसमें है olive ऑयल जो कि रिच सोर्स होता है गाइज विटामिन ई का एंड के का। सो दैट परफेक्ट मॉइस्चराइजर करता है वो आपकी बेबीज़ की स्किन को, आपके बेबीज़ की स्किन को मॉइस्चराइज भी करेगा, नॉरिश भी करेगा। तो ये चीज़ मुझे इसकी बहुत ज़्यादा अच्छी लगी कि दोनों ऑयल्स जो हैं जिनको कि हम बाद में मसाज करते हैं बेबीज़ को नहलाने के बाद भी, क्योंकि कहीं ना कहीं तो आपको अप्लाई करना होता है, चाहे आप मसाज उसकी नहाने से पहले करें या अगर आपने सोप से नहलाया है तो कोई अच्छा सा जो है लोशन यूज़ करेंगे या कोई इस तरीके का ऑयल यूज़ करेंगे, तो वो सारे ऑयल्स जो हैं वो आपको यहीं मिल जाएंगे। आलमंड ऑयल हुआ, olive ऑयल हुआ। तो ये गाइज फॉर सेंसिटिव स्किन भी है, डर्माटोलॉजिकली टेस्टेड है।
तो बेबीज़ की स्किन जो है गाइज़ वो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होती है। साथ ही मैं बात कर रही हूँ न्यूबॉर्न बेबीज़ की, जिनके पास में न्यूबॉर्न बेबीज़ हैं, वो भी परेशान होते हैं सोच करके कि हम कौन सा सोप है जो हम यूज़ करें। तो ये आप देख सकते हैं गाइज़ ज़ीरो प्लस मंथ्स के लिए है। तो जिनके घर में न्यू बॉर्न बेबीज़ हैं, आप भी इसको अपने बेबीज़ के लिए यूज़ कर सकते हैं। ये आपके बेबीज़ की स्किन को बिल्कुल भी ड्राई नहीं होने देगा, अच्छे से क्लीन भी करेगा, साथ ही साथ बहुत अच्छा वाला मॉइस्चराइजेशन भी देता है। तो ये जो है सोप गाइज मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। स्मेल की अगर मैं बात करूँ, काफ़ी सूदिंग सी स्मेल है, बिल्कुल भी ऐसी हार्श स्मेल नहीं है, बल्कि बहुत ज़्यादा हल्की सी स्मेल है, पता ही नहीं चलती है। बस जब आप बेबी को नहलाएँगे उस टाइम पर हल्की सी स्मेल आती है, उसके अलावा कोई स्मेल इसमें पता नहीं चलती है। पैराबेंस फ्री है, एस एल एस फ्री है, अल्कोहल फ्री है, आप देख सकते हैं। तो कोई भी ऐसा इंग्रेडिएंट भी नहीं है जो कि आप परेशान हो सोच करके कि हमें ये प्रोडक्ट अपने बेबीज़ के लिए चूज़ करना है या नहीं करना है। चीको ब्रांड के बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं, तो आप वहाँ से देख सकते हैं। पर मैं तो यही कहूँगी शुरुआत करनी है तो आप इसी से कर सकते हैं। थोड़ा सा मतलब सिक्सटी रुपीज़ का है तो थोड़ा सा ही यहाँ पर आपको खर्च करना है, उसके बाद आपको पता चल जाएगा कि प्रोडक्ट किस तरीके का है। तो I hope guys कि मेरा ये जो रिव्यू है ये आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा। हेल्पफुल रहा है तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। Thank you guys, bye bye.